Hello student, class 9 का मैथ्स का क्वेश्चन पेपर है ये। एनुअल एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पॉर्टेंट है, DOE का है 23-24 सेशन के लिए। तो जिन बच्चों को फाइनल एग्जाम की प्रिपरेशन करनी है, फाइनल एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है, अच्छी तरह से इसे प्रैक्टिस कीजिए, ठीक है। तो अभी हम इसका सेक्शन ए करने जा रहे हैं। एंड इसके अलावा डिस्क्रिप्शन में लिंक में आपको प्लेलिस्ट मिलेगी मैथ्स की एंड साइंस की भी मिल जाएगी, तो उसमें जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पेपर्स है उसे ज़रूर कर लीजिए, फाइनल एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। चलिए स्टार्ट करते हैं इसका section A. The product of any two irrational number is, first question है आपका। तो दो इरेशनल नंबर का प्रोडक्ट कैसा आएगा? ऑलवेज इरेशनल आएगा, ऑलवेज रेशनल आएगा कि इंटीजर आएगा, या फिर समटाइम रेशनल होगा और समटाइम इरेशनल। तो इसे समझते हैं। इरेशनल नंबर जैसा कि सभी जानते हैं, देखिए इरेशनल नंबर क्या होते हैं, जैसे √2 हो गया, √3 हो गया, जो रूट से मतलब कंप्लीट डिवाइड, मतलब रूट से क्या नहीं हो सकते, कंप्लीट बाहर नहीं आ सकते। लाइक √4 जो होता है, √4 तो एक देखो √4 तो परफेक्ट स्क्वायर है ना 2 का, तो वो एक √4 जो है वो इरेशनल नहीं है क्योंकि इसका आंसर 2 आ रहा है, तो it means वो रेशनल है। बट √2 और √3 के डेसिमल एक्सपेंशन तो कभी ख़त्म नहीं होंगे, तो वो इरेशनल होते हैं। और जब हम इनको मल्टीप्लाई करेंगे, क्योंकि प्रोडक्ट बोला है क्वेश्चन में, क्या बोला, प्रोडक्ट ऑफ टू इरेशनल, तो हमने √2 और √3 दो इरेशनल नंबर लिए और इनका प्रोडक्ट निकाल के देखा तो √6 आएगा। और √6 का डेसिमल एक्सपेंशन भी कैसा होगा, इरेशनल होगा, नॉन टर्मिनेटिंग, नॉन रिकरिंग, है ना। बट अगर आप √2 को √8 के साथ लो, देखो ये भी इरेशनल है और ये भी इरेशनल है, क्योंकि ये perfect square root perfect number के स्क्वायर नहीं है ना, तो √2 और √8 दोनों ही इरेशनल है। अब हम इसका अगर प्रोडक्ट करें तो कितना मिलेगा आपको, आपको पता है ना, रूट रूट से मल्टीप्लाई हो जाता है तो 2 8 जा 16, तो √16 आ जाएगा। √16 को आप लिख सकते हो ना 4 × 4, तो 4 दो बार अगर रूट में तो एक बाहर आ सकता है, तो यानी ये 16 4 का क्या होता है, स्क्वायर रूट होता है ना। तो 16 का रूट करोगे तो 4 मिलेगा, जो कि क्या होगा, रेशनल। तो यहाँ पे आपने देखा दो इरेशनल का आंसर इरेशनल आ रहा है, जबकि यहाँ पे आपने देखा दो इरेशनल का प्रोडक्ट जो आया वो आपका रेशनल आ गया, यानी कि आपका डी ऑप्शन होगा। कभी कभी आंसर रेशनल भी हो सकता है प्रोडक्ट का, और कभी कभी दो इरेशनल का प्रोडक्ट रेशनल भी आ सकता है। तो it means D option आपका इसका करेक्ट होगा। डी ऑप्शन रेशनल भी हो सकता है और इरेशनल भी हो सकता है प्रोडक्ट दो इरेशनल नंबर्स का। तो ये मैंने एग्जाम्पल से समझा दिया। सेकेंड क्वेश्चन देखते हैं। The perimeter of triangle is 60 if its sides are in the ratio 1 3 2। Smallest side आपको फाइंड करनी है।
तो देखिए आपको एक ट्रायंगल दिया हुआ है, ये ट्रायंगल हम बना लेते हैं। अब रेशो दिया 1 3 2, तो एक को 1x मान लो, एक साइड को रेशो ऑफ साइड्स दिया है ना, तो साइड एक को 1x मान लो, एक को 2x मान लो और एक को 3x मान लो। अब आपको पेरीमीटर का फॉर्मूला पता होना चाहिए ट्रायंगल का, तीनों साइड्स का टोटल कर दो। ये फर्स्ट साइड है, ये सेकंड साइड है और ये थर्ड है ना, तीनों साइड का टोटल कर दो। तो ए मतलब फर्स्ट साइड, बी मतलब सेकंड एंड सी मतलब थर्ड, तो पेरीमीटर आ जाएगा। ए फर्स्ट साइड कितनी है 1x, फिर बी क्या है 2x and सी क्या है आपका 3x। तो जब भी रेशो दिया होता है आपको तो आप क्या करते हैं, एक्स लगा देते हैं ना इनमें, तो ये 1x हो जाएगा, ये 3x, ये 2x। तो इनका टोटल जो है वो आपको 60 गिवन है क्वेश्चन में। तो 1x 2x 3x तीनों x x x है तो प्लस हो जाएंगे, तो कितना हो जाएगा 6x। 6x 60 है तो x निकाल लीजिए, यहाँ 6 मल्टीप्लाई में है, यहाँ के डिवाइड में चला जाएगा, तो x कितना आ गया 10। अब क्योंकि आपको क्वेश्चन में बोला है कि स्मॉलेस्ट साइड कितनी है, तो स्मॉलेस्ट साइड बताओ 1x होगी, 2x होगी कि 3x होगी। स्मॉलेस्ट तो 1x ही होगी ना, तो 1x निकालना है आपको। तो 1x x तो आप निकाल ही चुके थे 10। हाँ अगर लार्जेस्ट बोलते तो कौन सा होता, 3x होता, तो 3x कितना आ जाता लार्जेस्ट, 3 इंटू एक्स, एक्स कितना आया था 10, तो ये 30 होता जब अगर लार्जेस्ट पूछते। बट अभी आपको स्मॉलेस्ट पूछा तो 1x निकालना था, 1x तो आप निकाल ही चुके थे, तो 10 आ जाएगा। तो इस तरीके से इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, question number 3। If 2 0 is a solution of the linear equation 2x plus 3y equal to k, तो फाइंड करना था k। तो ऐसे क्वेश्चन मैंने बहुत बार कराए हुए, इसलिए मैं कह रही हूँ प्लेलिस्ट की वीडियोस को ज़रूर देख लीजिएगा। जितने भी 3-4 क्वेश्चन पेपर्स है अगर आप अच्छी तरह से कर लेते हैं तो आपके फाइनल एग्जाम में बहुत अच्छे मार्क्स आ सकते हैं। तो प्लेलिस्ट की वीडियोज़ को भी करना और इसको भी करना। चलिए if 2 0 is a solution है इस इक्वेशन का, तो k कैसे फाइंड करते हैं। तो आपको देखो 2 0 का मतलब क्या है, ये x होता है और ये y होता है। जब भी कोई कोऑर्डिनेट दिया उसमें आगे वाला x होता है, बाद वाला y होता है। तो आपको x 2 दिया और y 0 दिया और ये इक्वेशन दी हुई थी। अब यहाँ पे इस इक्वेशन में x की जगह 2 रख दीजिए और y की जगह 0 रख दीजिए, क्योंकि ये दिए हुए आपको। एंड इस इक्वेशन में रखोगे तो k निकल जाएगा। अब देखो 2 2 जा कितना होता है 4, मल्टीप्लाई हो रहा है ना इसके साथ, एंड 3 भी 0 के साथ मल्टीप्लाई हो रहा है तो 3 0 को मल्टीप्लाई करके 0 ही आएगा, तो यहाँ 0 लिखने की जरूरत नहीं है। तो 2 2 जा 4 इक्वल्स टू k, तो k की वैल्यू कितनी आ गई 4 आ गई, जो कि आप ऑप्शन नंबर डी में है। ठीक है 4। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। Figure BC is a diameter of the circle and BAO 60 है, ADC आपको फाइंड करना है। यहाँ पे थोड़ा सा ध्यान देंगे क्वेश्चन में, BAO 60 है, आपको ADC find करना है। ADC तो देखिए इसमें डायग्राम में सर्कल बना हुआ है, ये ओ सेंटर है, BC diameter बोला है तो ऑब्वियसली ओ सेंटर होगा, है ना। अब आपको दिख रहा है कि ये वाला एंगल आपको दिया हुआ है BAO 60, BAO ये वाला एंगल, एंगल 1, ठीक है, 60 दिया हुआ है। अब आपको पता है इस ट्रायंगल में अगर हम देखें तो ये साइड इस साइड के इक्वल होगी, क्यों? क्योंकि ये भी रेडियस है और ये भी रेडियस है, OA और OB, O centre है तो ये रेडियस होंगी ना, तो OA OB के बराबर है, रेडियस है। तो अगर सामने साइड इक्वल हो ट्रायंगल में, ये वाले ट्रायंगल में अगर साइड सामने वाली इक्वल हो तो सामने वाले एंगल भी इक्वल हो जाएंगे, तो एंगल 1 2 के इक्वल हो जाएगा, तो ये 60 आ जाएगा। ये दोनों एंगल 60, क्योंकि एंगल 1 आपको ऑलरेडी दिया हुआ था, तो ये वाला एंगल क्योंकि ये साइड इस साइड के इक्वल है रेडियस, तो ये पूरा एंगल इस एंगल के बराबर हो जाएगा, तो ये एंगल भी 60 आ जाएगा। अब आप इस एंगल की हेल्प से ना ये वाला एंगल निकाल सकते हो, ये वाला आपको निकालना कौन सा है, ADC, ADC। अब देखो ADC कैसे निकाला जा सकता है, आपने एक सर्कल की थ्योरम पढ़ी होगी, अगर कोई एंगल आपको निकालना है और उसी आर्क पे, देखो इस आर्क पे ADC किस आर्क पे बना हुआ है आपका, ADC आपका AC arc पे बना हुआ है, और AC ही आर्क पे एक और एंगल बना हुआ है AOC, AOC। अगर आप AOC किसी तरीके से निकाल लो तो ADC भी आ जाएगा आपका, है ना, क्योंकि AOC जितना होगा उसका आधा ADC होता है। सेम आर्क पे अगर एक एंगल सेंटर पे हो और एक एंगल सर्कल पे हो तो सेंटर वाला डबल होता है, तो ये वाला हाफ होगा सर। अगर ये 60 है तो ये 30 आएगा, या ये 50 है तो ये 25 आएगा, और अगर ये 40 है तो ये 80 आएगा। यानी ये वाला एंगल छोटा होगा, आधा होगा, और ये वाला एंगल इस वाले एंगल का डबल होगा, ठीक है, सेंटर वाला ज़्यादा होता है। तो आपको ये वाला निकालना है ना ADC। तो अगर आप ADC और AOC same arc पे है तो ये वाला एंगल अगर आप किसी तरीके से निकाल लो ये वाला, तो ये आपका ये आ जाएगा आधा करके। तो ये एंगल 3 मान लो और ये एंगल 4 मान लो, तो एंगल 3 तो आप निकाल ही लोगे इस ट्रायंगल को लेके, है ना। इस ट्रायंगल में एंगल 1 और 2 मिल गया ना, 60 60, तो 60 60 कितना हो गया 120, तो ये भी 60 आ जाएगा, क्योंकि ये अगर इसके इक्वल 60 60 है तो दो 60 है तो तीसरा भी ऑब्वियसली 60 ही आता है, तो ये 60 आ जाएगा एंगल 3। तो ये आप क्या कर सकते हो, एंगल सम प्रॉपर्टी लगा सकते हो, एंगल 1 और 2 60 60, तो 3 भी कितना आ जाएगा 60 आ जाएगा। अब ये 60 बट हमें तो 4 चाहिए क्योंकि 4 का ही ये आधा है ना, ये एंगल 4 तो ये वाला है ना जो मैंने अभी समझाया। AOC मालूम करना है आपको, तो आपको तो अभी AOB मिला है, तो आप AOC कैसे निकालोगे, लीनियर लगा दो, लीनियर इक्वेशन। 3 और 4 का सम कितना होगा, 3 और 4 का सम आपका 180 होगा, तो 3 आपका कितना आ गया 60 आ गया, तो 4 आपका कितना आ जाएगा, एंगल 4 180 में से 60 को माइनस करके यानी कि 120 आ जाएगा। और जितना एंगल 4 आएगा ADC just उसका आधा होगा, क्योंकि ये सेंटर वाला है, सेंटर वाला तो डबल होता है, तो ये वाला आधा होगा, तो 120 का आधा कर देना तो ये आपका 60 आ जाएगा, ठीक है। और इसको करने का एक और तरीका है, वो ये आप समझ लीजिए, अदरवाइज ये छोटा तरीका है, इसको कर लीजिएगा।
तो पहले आप AOC निकालिए, AOC निकलेगा, अभी नहीं निकलेगा, पहले आपको AOB निकालना पड़ेगा। ये वाला निकल सकता है क्योंकि ये जितना है उतना ही ये है और दोनों 60 आ रहे हैं तो ये भी 360 ही होगा, और 360 होगा तो 4 लीनियर पेयर से निकल जाएगा, वो आपका 120 आएगा। जितना ये आएगा ये उसका आधा हो जाएगा, तो यानी आंसर 60 आ जाएगा। ठीक है, तो ये सेम आर्क पे बने होते हैं, एक सेंटर पे और एक सर्कल पे, तो ये आधा होता है, सर्कल वाला एंगल सेंटर वाले का आधा होता है। ठीक है, तो क्वेश्चन में समझ आ गया होगा आपको। BAO ये वाला एंगल, एंगल 1 दिया था आपने, एंगल 2 कैसे निकाला, ये रेडियस इस रेडियस के इक्वल है तो एंगल 1 2 के इक्वल हो जाएगा। फिर एंगल 3 भी इस ट्राइंगल में अगर एंगल सम प्रॉपर्टी लगा दी जाए तो 1 2 3 का सम 180 होता है, तो ये 60 ये 60 तो ये भी 60 आ जाएगा। 3 3 नहीं निकालना, 4 निकालना है क्योंकि ये ADC 4 की हेल्प से निकलेगा, AOC की हेल्प से। तो एंगल 4 आपका कैसे आएगा, लीनियर पेयर से, 3 और 4 में आप लीनियर पेयर लगा देना तो एंगल 4 आपका 120 आएगा, और एंगल 4 जितना आएगा ADC उसका जस्ट आधा आएगा, तो 120 का आधा करोगे तो 60 आंसर आ जाएगा इसका। तो 60 आंसर सी ऑप्शन आपका इसका करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, क्वेश्चन नंबर 5। क्वेश्चन 5 है आपका, the base diameter of a cone is 10.5 centimetre, slant height 10 दी है और एरिया ऑफ कर्व सरफेस निकालना था आपको। तो कोन का देखो डायमीटर दिया 10.5, रेडियस निकाल लीजिए आधा कर लीजिए, और स्लेंट हाइट भी गिवन है आपको। तो कोन कैसे बनता है, कोन आपका ये डायग्राम होता है ना, तो इस कोन में एल दिया है स्लेंट हाइट, एल मतलब एल इसको कहते हैं, ये स्लेंट हाइट होती है, ये रेडियस होती है और ये जो होती है ये हाइट होती है। ठीक है, तो एल स्लेंट हाइट आपको गिवन है, रेडियस आपको डायमीटर का आधा कर देना है, डायमीटर 10.5 है तो 2 से डिवाइड कर देंगे। अब कर्व सरफेस निकालना है कोन का, तो पाई आर एल होता है, तो यहाँ पे एच की हमें ज़रूरत नहीं है, अदरवाइज एच निकालने के लिए आप एल स्क्वायर बराबर R square plus H square वाला फॉर्मूला लगा सकते हैं, बट यहाँ पे ज़रूरत नहीं है। तो पाई की वैल्यू 22/7, रेडियस की 10.5 अपॉन 2, क्योंकि ये तो डायमीटर था तो 2 से डिवाइड करना पड़ेगा। एल कितना दिया है 10, अब इसका डेसिमल हटाओगे 10.5 में से एक डेसिमल है ना एक के बाद, तो 10 नीचे आ जाएगा, इसका डेसिमल हटाने पर 10 नीचे आ जाएगा, 10 से 10 कैंसिल हो जाएगा, 2 से 11 पे कैंसिल हो जाएगा, 7 से ये 10.5, अब तो पॉइंट हट चुका है, ये 15 पे आ जाएगा, 7 1 जा 7, 3 बचा 7 5 जा, तो 15 इंटू 11 आपका 165 होगा, तो 165 इसका एरिया आ जाएगा कर्व्ड सरफेस कोन का, 165 सेंटीमीटर स्क्वायर, जो कि ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट हो जाएगा। तो कुछ नहीं है, एल भी दिया है आर भी दिया है, जस्ट सॉल्व करना है आपको। तो इसका आंसर आएगा आपका 165 square centimetre, B option correct हो जाएगा। क्वेश्चन 6 देख लेते हैं। If x plus 2 is a factor of x cube minus 2x square plus 16, find करना है ए। तो देखो जब भी ऐसा क्वेश्चन हो x plus 2 इस पॉलिनोमियल का फैक्टर है तो पहले यहाँ से x निकाल लेंगे। तो x निकालने के लिए x plus 2 को 0 के इक्वल रखिए, तो x की वैल्यू प्लस 2 है तो यहाँ के माइनस 2 हो जाएगी। अब ये जो x equal to minus 2 है ना, इस पॉलिनोमियल पे रखना है, जहाँ जहाँ x है इस पॉलिनोमियल में x में माइनस 2 रखा, ये वाला, इस पर क्यूब लगाया, क्यूब लगा दो, 2a as it is, x की जगह फिर से माइनस 2 पुट कर दो एंड इस पर स्क्वायर लगा हुआ है, प्लस का 16। अब देखो मतलब पी एक्स पे था ये पॉलिनोमियल, अब मैंने x की जगह क्या रख दिया माइनस 2, यानी p minus 2 पे ये पॉलिनोमियल आ गया। अब क्योंकि माइनस 2 इसका क्या है, फैक्टर है ना, यानी ये x plus 2 factor है, तो x minus 2 इसका 0 होगा। x minus 2 क्या है इस पॉलिनोमियल का 0 है। जो जब x plus 2 factor है तो x equal to minus 2 इसका क्या होगा, 0 या रूट होगा। तो रूट 0 का मतलब ये पॉलिनोमियल को, ये पॉलिनोमियल ये माइनस 2 पुट करने पे 0 के इक्वल हो जाना चाहिए। तो यहाँ से पॉलिनोमियल माइनस 2 रखने पे कितने के पूरा पॉलिनोमियल के 0 के इक्वल हो जाएगा। तो माइनस 8 2 2 2 की पावर 3 का मतलब क्या है, 2 2 2 3 बार है, 2 2 या 4 2 या 8, और माइनस 3 अगर माइनस 3 टाइम्स में होता है तो ऑड नंबर में होता है तो माइनस लगता है, बट जब इवन नंबर में होता है तो 2 2 या 4 आएगा, बट यहाँ माइनस 2 बार है तो इसलिए प्लस 4 हो जाएगा, बट बाहर माइनस है तो मल्टीप्लाई हो जाएगा ये इससे 2 4 ज़ा 8 ए, और एक माइनस होगा अगर मल्टीप्लाई में तो माइनस लगता है, ठीक है, एक माइनस होगा या 3 माइनस होंगे, तो यहाँ 3 था तो इसलिए माइनस लगा, यहाँ 2 माइनस थे तो प्लस था, बट ये बाहर माइनस था तो एक माइनस एक प्लस मल्टीप्लाई किया 8 ए, नंबर नंबर से मल्टीप्लाई होगा और a as it is minus 8 a, साथ में 16 एज it is. अब ए निकालना है ना आपको, तो ये माइनस 8 ए को आप इस साइड ले जाइए तो ये प्लस 8 ए हो जाएगा, एंड ये इधर गया है तो ये अपनी जगह पे ही रहेंगे, तो इनके साइन चेंज नहीं होंगे, है ना। तो minus plus minus minus plus क्या होता है, माइनस होता है, तो 16 माइनस 8 8 आएगा, बट जो बड़ा होता है उसका साइन लगेगा। ये माइनस और प्लस में बड़ा कौन सा है, ये वाला नंबर बड़ा है तो इसमें प्लस का साइन है, तो ये तो जब भी माइनस प्लस हो तो पहले माइनस कर दो, माइनस कर दिया, और फिर जो बड़ा है ये बड़ा है तो इसका साइन देख लेना, तो वही साइन यहाँ लग जाएगा। अब ए निकालना है तो ये मल्टीप्लाई हो रहा है 8 इसके साथ, तो ए निकालने के लिए ये मल्टीप्लाई वाला चीज़ यहाँ जाके डिवाइड में चला जाएगा, इस इधर ये एज it is रहेगा और ये 8 डिवाइड में चला जाएगा, ए के साथ जो 8 है वो डिवाइड में जाएगा। अब 8 से 8 कैंसिल हो गया तो ए की वैल्यू 1 आ जाएगी। तो सिंप्लीफिकेशन करना तो आता होगा, जस्ट ये आपको याद रखना है, जो फैक्टर होता है वहाँ से x निकाल लीजिए, x को इस पॉलिनोमियल में पुट कर दीजिए, एंड जब पुट कर दोगे तो ये पूरा पॉलिनोमियल 0 के इक्वल हो जाएगा, एंड यहाँ से ए को इक्वेशन को सॉल्व करके निकाल सकते हो। तो ए की वैल्यू आपकी कितनी आ गई, 1 आ गई, तो बी ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा, ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं।
If the ratio of the radius of two spheres 1:4, find करना रेशियो ऑफ their volume. ऐसा क्वेश्चन मैंने बहुत बार कराया हुआ है, प्लेलिस्ट की वीडियो में चेक कर लेना, और भी क्वेश्चन पेपर्स है उनमें सारे क्वेश्चंस जितने भी कराए हैं वो सारे ही एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट। अगर वो कर लेंगे तो बाहर से कुछ करने की आपको ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी, ठीक है। तो चलिए क्वेश्चन नंबर 7 देख लेते हैं। रेडियस का रेशियो दिया स्फीयर की, तो देखो आपको रेडियस का रेशियो दिया R1 upon R2 का रेशियो दिया 1/4, और आपको वॉल्यूम का रेशियो निकालना है। स्फीयर का वॉल्यूम आपको पता होना चाहिए, फॉर्मूला स्फीयर का वॉल्यूम का 4/3 पाई आर की पावर 3, वॉल्यूम है ना तो पावर are की 3 आ जाएगा। तो ये पहला स्फीयर है तो इसमें रेडियस R1 ले लो और पावर 3। ये दूसरा स्फीयर है तो इसकी रेडियस R2 ले ली, क्योंकि पहले भी हमने R1 R2 लिया ना, और उस पर भी क्यूब। अब देखो ये 4/3 से 4/3 कट जाएगा क्योंकि रेशियो निकालना है, तो ये कट गया, पाई से पाई भी कट गया, R1 upon R2 पे दोनों पे क्यूब है ना, तो आप क्या करो इकट्ठा एक दोनों पे अलग अलग क्यूब लगाने के बजाय इकट्ठा लगा दो। अब ये R1 by R2 आपको दिया हुआ था 1/4 और इस पर 3 आ गया, तो वॉल्यूम का रेशियो R1 by R2 का क्यूब, तो R1 by R2 1/4 और उस पर क्यूब लगा दिया। 1 का क्यूब मतलब 1 1 1, तीन बार मल्टीप्लाई करो, 1 1 1 जब मल्टीप्लाई करोगे तो 1 ही तो मिलेगा, पर जब 4 को 3 बार मल्टीप्लाई करोगे, 4 का पावर 3 है ना, तो 3 बार मल्टीप्लाई, 4 4 जब 16, 16 4 जब 64, तो रेशियो क्या आ जाएगा 1:64, जो कि ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा, 1:64। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number 8। In the given figure L M के पैरेलल है, ये लाइन एल एम के पैरेलल है, एन आपकी ट्रांसवर्सल लाइन है, एक्स की वैल्यू फाइंड करनी है। तो यहाँ पे आपको पैरेलल लाइन की कुछ प्रॉपर्टीज आनी चाहिए, जैसे जब दो लाइन पैरेलल होती है ना, तो ये वाली लाइन अगर इस लाइन के पैरेलल और ये ट्रांसवर्सल है, तो एक तो अल्टरनेट ये वाले लाइन के अंदर, ये लाइन है ना, लाइन के अंदर एक इधर बनेगा एक इधर बनेगा, इसे अल्टरनेट कहते हैं हम। तो ये वाला अल्टरनेट बना रहा है ये वाला इसके साथ, क्योंकि लाइन के अंदर है ना ये दोनों, एक इधर है एक इधर है, तो ये दोनों अल्टरनेट बना रहे हैं, तो ये अल्टरनेट एंगल इक्वल होंगे, ये वाला एंगल इस पूरे एंगल के बराबर हो जाएगा, अल्टरनेट इंटीरियर। अब वाई निकालना है तो ये यहाँ वाई के लिए सॉल्व कीजिए, 2y को इधर ही ले आइए, तो ये प्लस है यहाँ के माइनस हो जाएगा, ये नंबर एज it is ही रहेगा, वाई अलग नंबर अलग। 3y में से 2y minus कीजिए, 1y, sign बढ़ेगा, बड़ा ये है तो प्लस का ही, एंड इक्वल टू 25, तो y की वैल्यू आ गई। अब आपको x की भी निकालनी थी, तो देखो वैसे तो x की ही निकालनी है, तो x की निकालने के लिए हमें y की पता होनी ज़रूरी थी, इसलिए हमने पहले अल्टरनेट से ये y निकाला। अब y आ गया। अब आपको दिख रहा है ये वाला एंगल, जब भी दो लाइनें क्रॉस करती है, देखो ये दो लाइनें क्रॉस कर रही है, तो ये वाला जब भी दो लाइनें क्रॉस करेगी तो वर्टिकली अपोजिट एंगल, ये वाला इसके इक्वल और ये वाला इधर वाले के इक्वल, इसे वर्टिकली कहते हैं। तो ये वर्टिकली बना रही है दोनों लाइन, ये दो लाइनें क्रॉस कर रही है ना, तो ये दोनों वर्टिकली बना रहे हैं, तो वर्टिकली अपोजिट एंगल भी बराबर होते हैं, तो ये वाला एंगल इस एंगल के बराबर हो जाएगा।
तो ये पूरा इसके एंगल के इक्वल हो जाएगा। अब यहाँ से आप x निकालना है तो y की वैल्यू पुट करनी पड़ेगी, y की वैल्यू आप निकाल चुके हो तो यहाँ पे y की जगह 25 रखो, 2 से क्या हो रहा है मल्टीप्लाई हो रहा है, फिर प्लस 25 हो रहा है एंड x plus 15। अब 25 2 से मल्टीप्लाई करके 50 होगा, प्लस का 25 तो 75 हो जाएगा एंड ये प्लस 15 यहाँ से यहाँ ले आइए क्योंकि x को निकालना है तो ये नंबर को नंबर के पास भेजेंगे, तो पहले प्लस किया और फिर ये 15 यहाँ आगे माइनस हो जाएगा, माइनस करोगे तो x की वैल्यू 60 आ जाएगी, ऑप्शन ए इसका करेक्ट हो जाएगा। तो सिंप्लीफिकेशन तो आपको करनी आती ही होगी, बस ये याद रखना अल्टरनेट इंटीरियर भी बराबर होते हैं और वर्टिकली अपोजिट भी बराबर होते हैं पैरेलल लाइंस में। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 9 देख लेते हैं। Given below is the map giving the position of 4 housing society and roads connecting them in a township. तो यहाँ पे चार सोसाइटी है, सोसाइटी 1, सोसाइटी 2, सोसाइटी 3, सोसाइटी 4। ये रोड जोड़ रही है सोसाइटी 1 को 4 से, फिर 4 को 3 से, फिर ऐसी ये वाली रोड 3 को 2 से सेकेंड सोसाइटी से, ये वाली फर्स्ट को सेकेंड से, एंड ये वाली सोसाइटी 2 और 4 को जोड़ रही है। आपको क्वेश्चन बोला है 4 हाउसिंग सोसाइटी है, आपको बोला है what would be the measure of the sum of angle form by the state road at society 1 and society 3। Society 1 और सोसाइटी 3 को जो जोड़ने वाली स्टेट रोड्स है, देखो सोसाइटी 1 को सोसाइटी 3 से डायरेक्ट तो कनेक्शन दिया नहीं हुआ है, तो सोसाइटी 1 से सोसाइटी 3 कैसे आएगी, या तो ये वाली रोड को ऐसे लेना पड़ेगा या फिर यहाँ से ऐसे। आपको बोला है जो भी सोसाइटी 1 और 3 को जोड़ रहे हैं ना स्टेट रोड, उनके सम ऑफ एंगल्स को निकालना है। तो यानी आपको क्या निकालना है, एक तो सोसाइटी 1 से सोसाइटी 3 में ये वाला रोड है तो ये एंगल बन रहा होगा, और एक ये वाला रोड है तो ये वाला एंगल बन रहा होगा। इन दोनों एंगल्स का सम निकालना है आपको। तो देखो आपको ये जो डायग्राम दिया हुआ है ये एक तरह से क्या दिया हुआ है, सर्कल के अंदर एक क्वाड्रिलेटरल बना हुआ है और वो ना क्वाड्रिलेटरल जो है ना सर्कल को चारों पॉइंट पे टच कर रहा है ना, सर्कल के सरकमफ्रेंस पे है। तो जब भी कोई क्वाड्रिलेटरल सर्कल के अंदर हो और उसके सरकमफ्रेंस उसके जो क्वाड्रिलेटरल के पॉइंट हो, वर्टिसेस हो, वो उसकी सरकमफ्रेंस पे हो, तो ऐसे क्वाड्रिलेटरल को हम साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल बोलते हैं। और साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल की एक प्रॉपर्टी होती है, जैसे मान लो ABCD एक साइक्लिक है तो ए के अपोजिट जो एंगल है बी है ना, ए के अपोजिट कौन सा एंगल है, सॉरी सी है, ए के साथ बी तो एडजेसेंट है, ए के साथ सी अपोजिट में है। तो जो अपोजिट एंगल होते हैं ना साइक्लिक के, वो उनका सम जो होता है 180 होता है, ये प्रॉपर्टी होती है। ऐसी एंगल बी और डी का सम भी 180 होगा। तो आपको बी और डी का ही तो सम निकालने को कहा है। ये वाला सोसाइटी 1 से सोसाइटी 3 को एक तो ये वाला एंगल जोड़ रहा है, ये वाली रोड बना रही है ना एंगल ये वाली, और एक ये वाली रोड बना रही है एंगल, तो एक तो इसका सम ये वाली रोड सोसाइटी 1 से 3 को जोड़ रही है तो ये वाला एंगल बन रहा है, और एक ये वाला एंगल बन रहा है, तो इन दोनों का सम पूछा है, तो इन दोनों का सम कितना आएगा, 180 आएगा, क्योंकि साइक्लिक की प्रॉपर्टी होती है। तो ऑप्शन सी आपका करेक्ट हो जाएगा, 180 डिग्री।
चलिए क्वेश्चन नंबर 10 देख लेते हैं। The edges of a triangular board are 6 8 10। तो एजेस गिवन, एजेस मतलब साइड होती है ट्रायंगल की। एंड कॉस्ट ऑफ पेंटिंग आपको निकालनी है at the rate of 9 पैसे पर सेंटीमीटर स्क्वायर। ध्यान से देखना, 9 पैसे दिया हुआ है कॉस्ट। तो पहले आप देखो, जब भी आपको ट्रायंगल की साइड्स गिवन होती है और एरिया निकालना होता है, क्योंकि पेंटिंग की कॉस्ट आपको पर सेंटीमीटर स्क्वायर दी है, तो पर सेंटीमीटर स्क्वायर का मतलब एरिया ही निकालना होगा। पेंटिंग करनी है तो पूरी ट्रायंगल के सरफेस पे करनी होगी ना, तो उसका एरिया निकालना है। तो जब भी ट्रायंगल की साइड दी होती है ना, तो एरिया निकालने के लिए हम हीरॉन फॉर्मूला यूज़ करते हैं। तो हीरॉन फॉर्मूला लगाना है, जब भी साइड्स दी होती है तो एरिया निकालने के लिए हीरॉन फॉर्मूला यूज़ करते हैं। तो हीरॉन फॉर्मूला का सबसे पहला स्टेप होता है सेमी पेरीमीटर निकालना होता है। क्या निकालना होता है? Semi perimeter. Semi perimeter का मतलब पूरा पेरीमीटर नहीं, पेरीमीटर निकालो उसको आधा कर दो। तो पेरीमीटर कैसे निकलता है? तीनों साइडों को प्लस करो, 2 से डिवाइड करो। पहले पेरीमीटर निकालो, तीनों साइड को प्लस, और फिर लास्ट में 2 से डिवाइड करना है, तो सेमी आ जाएगा। तो पेरीमीटर कैसे निकलता है? इन तीनों को प्लस कर दो, इन तीनों साइड्स को, 6 है, ये 8 है, ये 10 है, इनकी बाउंड्रीज को प्लस करते तो पेरीमीटर आएगा ना, 6 8 10 है ना, और 2 से डिवाइड करना है क्योंकि सेमी निकालना है। अब 6 8 14 और 10 24 अपॉन 2 12 आ जाएगा। 12 आपका सेमी आएगा। पेरीमीटर तो 24 आया, बट सेमी पेरीमीटर कितना आया? 12। अब एरिया हीरॉन का लगाने के लिए ये वाला फॉर्मूला लगाना है, ट्रायंगल का अगर एरिया निकालना है, रूट एस, फिर S minus A, S minus B, S minus C. ध्यान से देखना, एस मल्टीप्लाई हो रहा है, फिर एस माइनस ए, फिर मल्टीप्लाई हो रहा है, फिर एस माइनस बी, फिर एल। तो एस कितना आया? 12 आया। फिर एस को ए से माइनस करना है, एस 12 है और ए कितना है फर्स्ट साइड 6, तो 12 माइनस 6 हो जाएगा। फिर एस 12 है और माइनस बी, बी क्या है सेकेंड साइड 8, फिर एस 12 है और सी क्या है 10 है। तो ये फॉर्मूला होता है हीरॉन। अब 12 तो एज it is, ये 12 माइनस 6 कितना हो जाएगा? 6 हो जाएगा, एंड 12 माइनस 8 4 हो जाएगा, और 12 माइनस 10 2 हो जाएगा। अब आप ना जब भी स्क्वायर रूट के अंदर बहुत सारे नंबर मल्टीप्लाई में होते हैं ना, तो इन सबके प्राइम फैक्टर कर लिया करो। 12 के प्राइम फैक्टर करो, प्राइम फैक्टर तो सबको करने आते होंगे। 12 के प्राइम फैक्टर करो, 2 से जाएगा 6 पे, 2 पे जाएगा 3 पे, तो 2 2 जा 4 3 जा 12, तो 2 2 जा 4 3 जा 12 ये कर लिया। फिर 6 के प्राइम फैक्टर करो, 2 3 जा 4 के करो, 2 2 जा, फिर 2 एज it is. अब देखो स्क्वायर रूट के अंदर जब बहुत सारे प्राइम फैक्टर आ जाते हैं तो आप क्या देखते हो कि पेयर कौन कौन बना रहा है। जैसे 2 2 के साथ पेयर बना रहा है ना, 2 का पेयर बन रहा है, 2 बार है ना 2, तो एक 2 बाहर आ जाएगा इन दो में से। ऐसे इन दो 2 में से एक 2 बाहर आ जाएगा, फिर इन दो 2 में से एक 2 बाहर आ जाएगा। ऐसी 3 का भी पेयर बन रहा है, पेयर में से एक नंबर बाहर आ जाएगा तो रूट हट जाएगा। अब ये रूट हट गए सारे, क्योंकि पेयर में थे ना, ये इसके साथ पेयर में था, ये इसके साथ था, तो पेयर वाले में से सिर्फ एक बाहर आता है, एक इसमें से बाहर आ जाएगा, एक इसमें से बाहर आ जाएगा, और 3 में से भी पेयर में से एक बाहर आ जाएगा। सब पेयर में है तो रूट हट जाएगा। तो ये 2 2 जा 4 2 जा 8 3 जा 24। अभी क्वेश्चन खत्म नहीं हुआ है, आपको बोला है पेंटिंग कॉस्ट निकालिए।
तो कॉस्ट ऑफ पेंटिंग जैसा कि आपको पता है 1 सेंटीमीटर स्क्वायर की 9 पैसे है। तो देखो 1 सेंटीमीटर स्क्वायर की दी हुई है, आपका एरिया कितना आया 24 सेंटीमीटर स्क्वायर। तो 24 सेंटीमीटर स्क्वायर का निकालना है तो 9 पैसे से मल्टीप्लाई करना है, बट पैसा है तो रुपीज़ में बदलने के लिए 100 से डिवाइड करना, क्योंकि पैसे में 9 निकाल के हम रुपीज़ में निकालेंगे तो 100 से डिवाइड भी करना पड़ेगा। 1 सेंटीमीटर स्क्वायर का 9 था, 24 का निकाला तो पहले मल्टीप्लाई किया और फिर पैसे को रुपीज़ में बदलने के लिए 100 से डिवाइड किया। तो ये मल्टीप्लाई कर लो तो 216 आएगा और 2 0 है तो 2 के बाद क्या लग जाएगा डेसिमल, तो 2.16 रुपीज़ में आंसर आ जाएगा। ए ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। ओके, तो ये इसका आंसर है। वीडियो लंबी हो गई है, क्वेश्चन नंबर 11 से 20 तक हम नेक्स्ट पार्ट में कर लेंगे, उसके बाद सेक्शन बी सी डी भी कर लेंगे। तो वीडियो शेयर ज़रूर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अगर नहीं किया है। पूरा क्वेश्चन पेपर का सोल्यूशन आपको मिल जाएगा यहाँ पे, एंड डिस्क्रिप्शन में लिंक में मैं डाल दूंगी प्लेलिस्ट की, एंड इसके भी जितने भी सब पार्ट्स होंगे इस वाले वीडियो के, तो उसको अच्छी तरह से देखना। कॉपी पेन लेके प्रैक्टिस करनी है, सिर्फ देखना नहीं है। तो मैंने बहुत डिटेल भी बता दिया सारा, ठीक है। तो इस वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिए, लाइक ज़रूर कीजिए और डिस्क्रिप्शन में लिंक में प्लेलिस्ट की वीडियोस को भी ज़रूर देखिए एंड इसको कॉपी पेन लेके प्रैक्टिस कीजिए।